Hello friends, welcome to my channel mobile repair trick. आज के इस वीडियो में हम UFI box का जो एंड्रॉयड टूल होता है उसके अंदर अभी एक एरर आ रहा है, उसके ऊपर बात करने वाले हैं कि ये एरर क्यों आ रहा है और क्या इसका सॉल्यूशन है। तो इस वीडियो में हम इसके बारे में आपको डिटेल में बताने वाले हैं।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे youtube channel को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए।
देखिए फ्रेंड्स, अभी जो UFI box है उसकी न्यू अपडेट आई है जिसके अंदर अभी एंड्रॉयड टूल जो है वो ओपन नहीं हो रहा है। तो इसके अंदर ईएमएमसी टूल जो है वो तो ओपन हो रहा है, लेकिन एंड्रॉयड टूल इसके अंदर ओपन नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले हम UFI box की ईएमएमसी टूल को ओपन करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, UFI box जो है उसकी लेटेस्ट अपडेट जो है 1.6.0.2334, ये इसकी बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है और इसमें ईएमएमसी टूल इसका 101% जो है वो वर्क कर रहा है। लेकिन देखिए, अब हम इस ईएमएमसी टूल को बंद करके हम इसका UFI box का एंड्रॉयड टूल को ओपन करेंगे, लेकिन जो इसका एंड्रॉयड टूल है वो ओपन नहीं होगा। देखिए, एंड्रॉयड टूल भी अपडेट हो चुका है 1.6.0.2334 और अभी आप देखेंगे यहाँ पर इसमें एक लोडिंग स्क्रीन चल रही है, जो कि नॉर्मली हम जब भी एंड्रॉयड टूल को ओपन करते हैं तब इस तरह की लोडिंग स्क्रीन आती है। लेकिन ये लोडिंग स्क्रीन जो है, इसकी लोडिंग जो है वो चलती रहेगी और ये ख़त्म नहीं होगी, इस तरह से ही चलता रहेगा, चाहे आप एक घंटे वेट कर लें या पूरा एक दिन वेट कर लें। लेकिन जो UFI का एंड्रॉयड टूल है उसके अंदर अभी इसके पहले जो वर्जन था टू ट्रिपल थ्री, उसके अंदर भी एंड्रॉयड टूल जो है वो ओपन नहीं हो रहा था। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका सॉल्यूशन अभी कुछ नहीं है, क्योंकि ये जो अपडेट आई है इसके अंदर बग है एंड्रॉयड टूल के अंदर। इसको अगर आप ओल्ड वर्जन में यूज़ करते हैं, जो कि इसके पहले का वर्जन था टू ट्रिपल थ्री वाला, उसमें भी एरर था। उससे पहले के अगर आप किसी वर्जन को यूज़ करते हैं तो उसमें आपको एंड्रॉयड टूल जो है उसमें एरर नहीं देखने को मिलेगा। और देखिए, इसके बाद जो भी न्यू अपडेट आएगी उसमें इस बग को फिक्स कर दिया जाएगा, क्योंकि ये सॉफ्टवेयर का एक बग है। जब भी कोई डेवलपर किसी भी टूल के लिए कोई सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं, कभी-कभार कुछ उसके अंदर खामी रह जाती है, तो जिस वजह से इस तरह का एरर देखने को मिलता है। इसे डेवलपर्स जो हैं वो बग कहते हैं। तो इसलिए इसके अंदर अभी एक बग है, तो नेक्स्ट अपडेट जो आएगी उसके अंदर इसे UFI team के थ्रू जो है उसे क्लियर कर दिया जाएगा। अगर अभी फ़िलहाल में आपको एंड्रॉयड टूल को यूज़ करना है UFI के, तो उसके लिए आपको ओल्ड वर्जन को यूज़ करना पड़ेगा। मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, जो इससे पहले का वर्जन था टू ट्रिपल थ्री, उसमें भी ये एरर था। तो टू ट्रिपल थ्री से पहले के आप किसी भी वर्जन को अगर इंस्टॉल कर लेते हैं तो उसके अंदर अभी आपको ये बग देखने को नहीं मिलेगा।
और देखिए UFI box की अपडेट काफ़ी जल्दी आ जाती है और UFI टीम को भी बहुत से लोगों ने इसका रिपोर्ट किया हुआ है कि एंड्रॉयड टूल ओपन नहीं हो रहा है, तो इनके डेवलपर जो है इसके ऊपर वर्क कर रहे हैं और बहुत जल्दी इसकी अपडेट आ जाएगी जिसमें इस बग को रिमूव कर दिया जाएगा। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, हमारे व्यूअर्स और बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन था, इसलिए हमने सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बना देते हैं। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा वेट कीजिए, बहुत जल्दी इस बग को जो है UFI टीम जो है वो रिमूव कर देगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह की नॉलेजेबल वीडियोस हम हमारे व्यूअर्स के लिए बनाते रहते हैं। Thanks for watching.